कैसे हो आप सब आई होब कि आप सब लोग अच्छे होंगे सो गाईस क्या करो आज बहुत परिशान हो रही हूँ मैं पूरा दिन से ऐसे ही बस परिशानी में गुजर गया और अभी साम के बज़े हैं पांच सो मेरे बेटे क्या आज किसी ने बाइक ऊपर चड़ा दी स्कूल से आते वक्त तो पता नहीं इसको काफी चोट लगी है दोपैर से ऐसे ही पेन में मतलब गूम रहा है ये सो इसको भी डोक्टर के लेके जाएंगे मैं दिखाती हूँ आपको तो गाइस देखिए आप लोग इसको यहां पे चोट लगी है खावे के पास में सो अब ही मैंने इसके हाथ में ऐसे बांद दिया क्योंकि अगर यहाथ को ऐसे लटकाता है न तो उसके बहुत जादा दर्द होता है तो इसलिए मैंने इसको रसी को बान दिया है और ये इसके ना मतलब बहुत ज़दा दर्द हो रहा है यहां पे तो देखते हैं डोक्टर क्या बताते हैं तो मैं इसको भी बस लेके जा रही हूं डोक्टर के पास घर पे कोई भी नहीं है तो मैंने अपनी मा को बुलवाया है उसी के साथ लेके जाऊंगी और इसके पापा जी जो है बिचारे फोन भी नहीं उठा रहे है फोन सी चोप जा रहा है अनुका अब देखो कैसे बंदे हैं फोन भी सी चोप है अगर कोई ऐसे मर मूर जाए बीच में तो फोन भी नहीं दर्द हो रहा है सुबसे कब से हो रहा है दर्द जब से स्कूल आए न गाईस तब से ही इसको बहुत जब पेन हो रहा है तो अभी में लेके जाऊंगी इसको डॉक्टर के पास फिर देखते हैं क्या होता है क्या नहीं सुगाई से अभी हम आ चुके हैं होस्पिटर आप देख सकते हैं सो पहले हम डॉक्टर के पास लेके गए थे तो उन्होंने बोला था कि एक्सराइस का करवाईए सो पहले हम डॉक्टर के हो पे काफ़े टाइम इन्तिजार करने के बाद फिर एक्सरेक के जो मनलब होस्पिटल है वहाँ पे आए सो यहाँ पे होस्पिटल के अंदर अब एक्सरा कराय जाएगा सो यह अपनी मसीने वसीने चेक कर रहे है और मेरी मा जो थी वो मेरे साथ आई है क्योंकि गर पे कोई भी नहीं था ना इसलिए मैं अपनी मा के साथ आई हूँ और हम मैं और मेरा बेटा परसस और मेरी माता जी हम तीनों ही गए थे क्योंकि इसके पापा जीत थे जो परसस के वो फोन ही नहीं उठा रहे थे उनका फोन सी चॉप आ रहा है सो यहां पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की रिपोर्ट्स गिरव गिरव रखी हुई है और यहां पर आप लोग देख सकते हैं इसको अंदर भी लेटाया हुआ है क्योंकि वो मसीने चलाएंगे तो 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 ताइम लगएगा तो मेरी मम्मी जी है उसके पास अंदर बैटी हुई है सो मैं बाहर बैटी हूँ क्योंकि मुझसे उसका दर्द बरदास नहीं हो रहा है क्योंकि बार बार आखों से ना आंसू आ रहे हैं पते नहीं क्यों तो मैं बाहर बैटी हूँ क्यूंकि वो दर्द में रोता है कापी ज़दा तो मुझे बहुत बुरा सा लगता था कितना दर्द हो रहा था वो बहुत मैं रो रहा था तो इसलिए मुझे इसकी तकलिफ नहीं देके जा रही थी तो यहाँ पे इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं अभी मसीन यह लगा रहे है एक्सरे यहाँ पे भी होगा बस तो इसको हमने इस दूसरी साइड लेटाया है क्योंकि इदर की साइड यह रोंग साइड लेटा हुआ था तो सभी साहीड लेटाया हुआ इसको तो अब मसीन इनोंने चालू कर दी है और अब यह एक्सरा करेंगे तो बड़ी मुश्किल से मैंने वीडियो बनाया गाई सी वरिना इनोंने मना कर दिया था वीडियो बनाने से बट फिर मैंने बोला कि як Warning मुझे वीडियो बनानी है तो फिर मैंने बड़े मुश्किल से वीडियो बनाई क्योंकि हॉस्पिटल के अंदर लाव नहीं करते वीडियो बनाना तो इसलिए फिर जब मैंने को इनकी आगर रिक्वेस्ट किया तो फिर इनोंने मुझे मुझे नहीं किया फिर बोले कि चलो कोई नहीं आप बना सकते क्योंकि ये जो मेरे बच्चे के साथ हुआ है ना बस ये मुमेंट उपर वाला कभी मुझे ना दे क्योंकि पता नहीं यहा कैसे इसको चोट लगी बस तो जो बाइक वाला था ना वो भाग गया इसको चोट मार कि वो मिला ही नहीं कहां पर गायब हो गया उप्रिंव नहीं इसको उथाया भी पड़ोस ही होने और अभी हम रिपौर्ट लेके डोक्टर के पास आई है दुबारह से तो ये तो पता है क्या क्या यहां पर बता रहे थे कि आप इसको मुझा इसके अंदर रोड डालेगी ऑपरेशन होगा तो फिर मुझा से हम आ गए दूसरी दूसरे डॉक्टर के यहां पर जाएंगे अब यहां से क्योंकि इनकी मुझा थोड़ा से इनको कुछ चार्ज भी बहुत बता रहे थे 20-25 जार रुपे का खर्चा बता रहे थे यह कि इसके अंदर मसीने मतलब वो रोड होती है न वो डलेगी और इस तरीके से पढ़िटी बांदी है क्योंकि इधर वाली हट्टी फैक्चर रेस की सो बने रहना आप हमारे चैनल पर सो फिर मिलते हैं आप से नेक्स्ट चुडियो में आज पस पूरा दिन ऐसे मन बहुत जदा परेसान रहा बच्ची की वज़े से और घर पे कोई था भी नहीं आज बस पता नहीं कितनी परेसान के साथ मैं आज इसको दिखा के लाएं देखते हैं अब कल फिर बुलाया डोक्टर ने क्या बोलते हैं क्या नहीं कल देखेंगे डोक्टर दुबारा से तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना चैनल को मिलती हूं फे नेक्स्ट चुडियो में तब तक के लिए बाइ बाइ गाई थैंक्स पर वोचिंग बाइ प्लीज नहीं